अब आगे अब Congress क्या करेगी अनंत? क्योंकि देखिए अब Shivsena का तो बड़ा क्लियर है, उद्धव ठाकरे गुट का, उनको दोबारा से अपनी पार्टी को वो खोई हुई ताकत दिलानी है, खोई हुई पहचान दिलानी है, वो प्रभाव दिलाना है। उद्धव ठाकरे का जो कहते हैं ना टास्क कटआउट, उनको ये करना है। उसी तरह sharad pawar अभी देखते हैं क्या करना है उनको, उनको हथियार डालने हैं या फिर उनको mva के साथ रहकर लड़ना भी है, लड़ते हुए दिखना भी है। पर Congress क्या करेगी अब? Shivsena भी टूट गई, NCP भी टूट गई,
और Congress की चर्चा होती ही रहती है गाहे बगाहे कि अशोक चौहान जी भारतीय जनता पार्टी के नेताओं के टच में हैं। खैर वो तो समय के साथ पता चलेगा, लेकिन Congress क्या करेगी इसके संकेत Congress के नेताओं ने ट्विटर पर देने शुरू कर दिए हैं। एक एक तस्वीर है जिसमें सुप्रिया सुले, उमर अब्दुल्ला और प्रफुल्ल पटेल एक साथ खड़े हैं और सुप्रिया सुले का ट्वीट है कि प्रफुल्ल भाई, तो उस पर अलका लांबा ने ट्वीट किया है कि आपके भाई तो छोड़कर आपको चले गए, अब कैसे होगा। मतलब वो वो एक ये लग रहा है कि जो वहाँ की सारी बातें पटना की थी वो शायद प्रफुल्ल पटेल जी ने भारतीय जनता पार्टी के नेताओं को बता दी। इस तरह के, तो मुझे इस ट्वीट से कोई आपत्ति नहीं, मुझे इस ट्वीट से जो संकेत मिल रहा है कि एक अविश्वास बढ़ेगा Congress और NCP के बीच, जो मुझे आने वाले दिनों में विपक्ष की एकता की कोशिश की बाधा के तौर पर दिखाई देना शुरू हो गया। हालांकि अभी बहुत छोटा संकेत मिला है, लेकिन Congress पार्टी और NCP में अगर sharad pawar की पुत्री केंद्रीय मंत्रिमंडल में शामिल हो जाती है तो विपक्षी एकता का जो ताना बाना बुना गया या विपक्षी एकता के लिए जो आ, कई अखबारों ने आज लिखा कि sharad pawar जी को उनका कन्वीनर बनाया जाना चाहिए जो विपक्षी एकता की, तो अब अगर आप उस लिहाज से देखें तो Congress थोड़ी मजबूत होगी और NCP की बार्गेनिंग पावर कम होगी और जो दोनों के बीच अविश्वास बढ़ेगा वो विपक्षी एकता को थोड़ी उसकी राह थोड़ी और कठिन करेगा।
यानी कि Congress का फायदा है ना, Congress फायदा Congress का, नुकसान NCP का, sharad pawar गुट का, और उसी तरह से जो नुकसान Shivsena उद्धव गुट का हो चुका है वो तो हो ही चुका है।
फायदा
NCP अगर कमजोर होती है या sharad pawar कमजोर होते हैं तो जाहिर है Congress.
जी फायदा तो देखिए bjp को होगा। अगर चुनावी राजनीति की बात करें तो इसका फायदा भारतीय जनता पार्टी को होगा, क्योंकि Congress पार्टी ने महाराष्ट्र का एक मजबूत एलाई, अगर वो लोग, अब तो Ajit Pawar जाहिर तौर पे बात है कि आज की स्थिति में अगर हम देखें तो Ajit Pawar भारतीय जनता पार्टी के साथ ही लोकसभा का चुनाव लड़ेंगे और जैसा अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने कहा भी कि विधानसभा और लोकसभा के चुनाव में हम लोग एक साथ होंगे और फिर नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में ये चुनाव लड़ा जाएगा। लेकिन उन्होंने एक बात और कही अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में, स्थानीय स्तर पर वो जो स्थानीय कार्यकर्ता है वो तय करेंगे। तो ऐसे में अगर सिर्फ महाराष्ट्र की हम बात करें तो जहां Congress पार्टी और NCP के साथ मिलकर लड़ने से एक संभावना बन रही थी कि उनको थोड़ा ज़्यादा सीटें मिल सकती हैं या थोड़ा बेहतर प्रदर्शन कर सकते हैं, उस संभावना पर मुझे ग्रहण लगता हुआ नजर लग रहा है।
ओके।